Hello everyone, welcome back to my channel Ask Dr.Suman. Friends, आज हम बात करेंगे कि अपर बैक में Pain क्यों होता है, क्या कारण है उसका, हमें कौन-कौन सी exercises करनी चाहिए, क्योंकि ये जो Pain है वो मेडिसिन से ठीक नहीं होता है, आपको exercises ही करनी पड़ेगी जिससे आपका ये Pain है वो जड़ से ख़त्म हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहला जो कारण है वो है पुअर पोस्चर। अगर आपका पोस्चर स्टैंडिंग में या फिर सिटिंग में और स्लीपिंग में अगर पोस्चर सही नहीं है तो उसकी वजह से भी आपको Pain हो सकता है, क्योंकि अगर हमारे स्पाइन का अलाइनमेंट सही नहीं है तो उसकी वजह से हमें Pain स्टार्ट हो सकता है। अगर हमारा सिटिंग में हम बहुत ज़्यादा झुककर काम करते हैं तो उसकी वजह से आपको Pain हो सकता है। स्लीपिंग में अगर आपका पोस्चर सही नहीं है और साथ में अगर आपका मैट्रेस है वो भी अगर सही नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड है या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, उसकी वजह से भी हमें Upper back pain हो सकता है। और हमारा पिलो अगर सही नहीं है वो भी एक बहुत बड़ा कारण है Upper back pain का। सेकंड जो कारण है वो है अगर आप वज़न को सही तरीके से नहीं उठाते हैं तो वो भी बहुत बड़ा कारण है आपकी Upper back pain का। तो हमें जो वज़न उठाएं तो हमें नीज़ को बैंड करके उठाना चाहिए, जिससे क्या होता है कि हमारी बैक पे प्रेशर नहीं आता है। तो हमें ये चीज़ भी बहुत ध्यान रखनी चाहिए और बहुत ज़्यादा हैवी वेट भी नहीं उठाएं, आपकी बॉडी की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही वेट उठाएं। अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी वेट उठा लेते हैं तो उससे भी आपके मसल्स में जर्क लग सकता है, मसल्स में स्ट्रेन आ सकता है, तो वो भी बहुत बड़ा कारण है Upper back pain का। थर्ड रीज़न है ओवर यूज़, यानी कि अगर हम मसल्स को बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा हम कोई वर्कआउट करते हैं या फिर हम कोई काम ऐसा करते हैं जिसमें हमारी फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, हमारी मसल्स का जो है ओवर यूज़ हो रहा है, तो वो भी एक कारण है आपकी Upper back pain का। क्योंकि हमें उतनी ही exercise या हमें उतनी ही फिज़िकल एक्टिविटी करनी चाहिए जितनी हमारी कैपेसिटी हो। अगर आप ज़्यादा करते हैं तो मसल थक जाती है, मसल में स्ट्रेन आ जाता है और वो हमें Pain करने लगती है। फोर्थ रीज़न है कि हमारी जो रिब्स होती हैं वो अगर डिसलोकेट हो जाती हैं तो उसकी वजह से भी हमारे Upper back pain है वो स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारे रीजन्स हैं, कारण हैं जिससे हमें Upper back pain हो सकता है। तो अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के लिए, इस Pain को ठीक करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। जैसा मैंने बताया कि मेडिसिन से ये Pain ठीक नहीं हो सकता है क्योंकि ये मसल Pain है, आपकी मसल वीकनेस की वजह से या मसल स्ट्रेन की वजह से, इस तरीके से ये Pain होता है, या फिर आपका अलाइनमेंट सही नहीं है उसकी वजह से। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें अपना पोस्चर सही करना है। हमारा सिटिंग में पोस्चर सही होना चाहिए, हमारा स्टैंडिंग में पोस्चर सही होना चाहिए और हमारा स्लीपिंग में भी पोस्चर सही होना चाहिए। तो हमें सबसे पहले अपना पोस्चर सही करना है, फिर हमें Exercises करनी है, जिससे क्या होगा कि मसल्स की अगर स्ट्रेंथनिंग होगी तो आपको ऑटोमेटिक ही Pain है वो धीरे धीरे कम होगा और आपको ये प्रॉब्लम है वो बार बार भी नहीं होगी, क्योंकि मसल वीकनेस भी एक बहुत बड़ा कारण है। तो हमें Exercises करने की ज़रूरत है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी Exercises हैं जो हमें करनी चाहिए जिससे हमारा Upper back pain है वो ठीक हो सके। Exercise नंबर वन, इसमें टॉवल रोल बनाएंगे और उसके ऊपर हमें लेटना है, लेकिन जो टॉवल रोल है वो हमारी स्पाइन पे आना चाहिए, अपर स्पाइन पे आना चाहिए। इस तरीके से हमें सेट करना है और फिर हमारे हैंड्स हैं वो हमारे हेड के पीछे होंगे और इस तरीके से हमें अपने अपर बैक को लिफ्ट करना है। ये exercise हमको टेन टू फिफ्टीन रिपीटेशन में करना है और दिन में आप दो बार कर सकते हैं। इसमें आपको Upper back pain में काफ़ी relief मिलेगा। Exercise number two, quadruped position बनाकर हैंड अंदर लेके जाएंगे और बाहर। ये जब हैंड अंदर लेके जाते हैं तो हमारा हेड है वो फ्लोर से टच होना चाहिए। ये exercise आपको टेन टाइम्स करनी चाहिए। इसको करने से स्ट्रेंथनिंग और स्ट्रेचिंग दोनों होती है मसल्स की। Exercise number three, standing position में करनी है और आपको साइड बैंड होना है। जितना आप हो सकते हैं उतना आपको बैंड होना है। ये exercise करने से आपकी अपर बैक मसल्स होती है उनकी स्ट्रेचिंग होती है, साइड मसल्स की स्ट्रेचिंग होती है। टेन टू फिफ्टीन टाइम्स करना है। Exercise नंबर फोर, ये exercise करने से हमारा पोस्चर है वो करेक्ट होता है, स्पाइन का अलाइनमेंट सही होता है। इसमें क्वाड्रीपोड पोजीशन बना के एल्बोज पे आके इस तरीके से नेक को अंदर करेंगे तो अपर बैक में हम्प बनेगा और जब हम ऊपर करते हैं नेक तो कर्व बनता है, स्लाइट कर्व। ये exercise आपको टेन टू फिफ्टीन टाइम्स करनी चाहिए।
Exercise number five, shoulder up करना है देन बैक. इस तरीके से आपको पोजीशन बनानी है, उसके बाद चिन को टक करना है। आप वीडियो में देख ही रहे होंगे, इस तरीके से आपको ये exercise करनी है। ये exercise करने से आपका जो पोस्चर है वो करेक्ट होता है, साथ में आपको upper back pain में भी काफ़ी relief मिलेगा। ये exercise आपको टेन रिपीटेशन में करनी चाहिए और टू टाइम्स करनी चाहिए एटलीस्ट। तो फ्रेंड्स, ये थी सारी exercises. आई होप आपको समझ आई होंगी। और ये exercise आप रेगुलर वे में करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो upper back pain है वो ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, share कीजिए एंड subscribe करना ना भूलें। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। और फ्रेंड्स, आपको कोई प्रॉब्लम है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, जिससे मैं नए आने वाले वीडियो उस टॉपिक पे बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। Thank you everyone, keep watching.